नमस्कार इंडिया टॉप न्यूज में आपका स्वागत है ब्रेकिट न्यूज पीछे प्रेम प्रसंद बताया जा रहा है। शेत्रा दिकारी हरियावांग वगौली थानाध्यक्ष सरोज कुमार गौतम वप्रभारी निरीक्षक कच्छोना हरसंती अपनी की मुथ निरीक्षक जब्बार खा सहित मौके पर पहुँचकर निरीक्षन किया। फोरेंसिक टीम ने भी घटना स्थर पहुँचकर छानवीन की। परिजनों के अनुसार घटना के पीछे का कारण मृतक रामनाथ की पत्मी चार वर्ष पहले आरोपी रोशनलाल के साथ चली गई थी। वह बाहर मजदूरी कर रखता था। तीन बच्चे रामनाथ के पास रहते थे। मृतक की मा काफी व्रिध हैं जिसका रो रोकर बुरा हाल है। आपर पुलिस अधीक्षक पूर्वी ने परिजनों की तहरीर पर आरोपियों के खिलाब प्राथमे की दर्जकर टीन गठित कर आरोपियों की तलाश शुरू कर दी। इस घटना से गाउं के लोग सहमें हुए हैं। वही प्रशासन द्वारा गाउं में खुले में शौच मुक्ती कोल खुल गई। आज भी गाउं में काफी परिवार शौचाले से वच्चत हैं जिससे खुले में शौच जाने की परंपरा परकरार है। किया गठना हुए है ? कुछ नहीं बहला है। कुछ नहीं टत्री आवा बहुं जाने पावक्का बाँवा है। थे अब देखे नहीं। अब सबेरे मारणे को तब काई रोशना रोशना हुए हम संभेठे गंगा समया महनानी हमें का देखे नहीं। सब्सक्राइब करें दोनों महिता हुए रहता है कि महतारी वहनी चारी उडोग मारें हम हुँ पट्टी आरा हम यह इस्टा फिर के चलेगें यह उलेट डबा लिहाओ ति रहा है तो काला हमा दुआर बढ़ हो डरो जाए हम जाएजी काम करें प्रहटा दी खुराग बन वाज एक साथ भूमत मुराज बढ़ रखे रहा है जहां रामिला डूटी करता है वहना है अब उचका फॉम इचार यह उपन तेरे मारे आवा यह का माट डारी तब यह कमर रही घरमा यह कि बच्चे यह काम भबाह आप गरमा रही लएके अब कोई बाले वाला ने इनके करने गए थे इनको गाओं के रोशनलाल आज ने उनको बांके से मार कर दिया है पुलिस को सुचना मिली पुलिस मोके पूंची है प्रात्मेक छानवे ने पता चला है कि जो आरूपी है वहा उसकी पतनी को दो साल से अपने पास रखे हुए था इसको लेके आपस में विव कि अन्य तत्थों की चान भी की जाएगी सव को पोस्माट्रम के लिए भेजा जा रहा है जो भी तहरीर परिवार वाले देंगे उसको अधार प्रकारवाई करेंगे सब्सक्राइब करें इंडिया टाप नीज चैनल और बेल आइकन दवाना ना बूलें इंडिया टाप नीज अपने चेत्र की ख़बर सबसे पहले पाएं